स्वच्छ भारत अभियान में हार्याना के सिर्षा जिले का खास मुकाम रहा है खुले में सोच से मुक्ति पाने वाला सिर्षा हार्याना का पहला जिला था सिर्षा जिले का गाम हांडी खेडा भी स्वच्छता के मामले में नए आयाम स्थापित कर रहा है हांडीखेडा के हुआ और सिक्सित सरपंच आत्मा रामसियाग पूरे अभ्यान की कम्बान संभाले हुए है हर एक रविवार को गाव के किसी खास हिसे के और चिनित करके साफ किया जाता है गाव के सभी घरों में सोचाले बने हैं और कोई भी सोच के लिए बाहर नहीं जाता सभी गरामिन अपना कुड़ा गाव के बाहर खास जगह पर इकटा करते हैं इस कुड़े को बाद में सिर्सा के डंप में भिजवाया जाता है गाव के सकूल और दूसरे भवनों को भी खास तोर पर सजाया गया है सकूली बच्चों को सवच्चता रखने और युवाओं को नौशे से बचने की प्रेर न दी जाती है पूरे गाव में सवच्चता और पर्यावरन संग्रक्षन से सबंदित नारे लिखे गए हैं पर बेटियों की सिक्षा पर बुरा असर पड़ रहा है हमने हांडी केडा का चक्कर लगा कर पर्मुख लोगों से बात्चित की है आईए आपको भी सुनाते हैं हांडी केडा की स्वच्चता का राज आखिर क्या है गाउं का कोई समय नहीं होता और नभी उबन अपने आप या जाता है संडे ओने से पर ले हमारी एक मिट्टी में जाती है कि इस संडे को अमने ये सारी स्वाई करनी है गाउं का बुझरगों हमारे को बहुत आशिरवाद मिलता है मतांए बैने मारा बहुत साथ देते हैं हमारे गाउं में सिर्फ कमी तो सिर्फ एक ही चीज़ जी किया कि प्राइमरी स्कूल है और वो हमारे जो बुजरक है वो बताई रहे हैं कि 1905 के बाद हमारे स्कूल की बढ़ोतरी नहीं होई बहुत हम सरकार से चाहते हैं कि सरकार कम से का मारे को मीडल स्कूल दे इसे हमारी लड़कियां जो हैं वो पढ़ चके में सबस्ता है तो आप लोगों ने ने देः गाओं मार कर कर गुड़ा डालए के लिए एक निश्ठी सतान उन्हें द impress आ गे हैं तो मैं मेरे गाम को बहुत बहुत दन्युदाद देता हूं मेरे गाम की अच्छी मैं कोशिच करता होुं कि मैं हमेशाई मेरे काम के भारे भार मेट करते हैं कि स्वस्ट जो है ऑन चीज पिंगर चीज के जरूरREE है चाहि बीमारी हो चई घर में बगवान आना हो जुआ है अपने घर में जैसे जो जो भी है सफाई से सारा काम होना है तो मौत देजी का नारा बहुत बढ़ी नारा है इसके लिए हम उनका दन्य तया दिल से दन्यवाद करते हैं और एसा ही रहे हमारा देश सवस्त रहे सुंदर रहे सोचमुक्त रहे सबसे बैद लिए पासकर के सरपंच साब सभी को लेकर अपनी एक टीम लेकर समय समय पर मोटिवेट करने के लिए जरूर आते हैं इवन कि बच्चों को भी समय समय पर संदेश देते हैं हमारे विद्याले में भी पूरा ध्यान दिया जाता है सफाई का गाव में भी सरपंच साब पूरा ध्यान देते हैं सखाई की तरफ नमबर दो जार चाओदों को जिला में जो माननीय प्रदानमंत्री जी ने शुषबार्त मिशन ग्रामनिश की शुरूआत करी थी उसको अपने जिला में एक नमबर दो जार चाओदों को शुरू करेंगी सबसे पहले उस गाउं में लोगों के मीटि को मोटिवेट किया गया स्कूल में बच्चों को मोटिवेट किया गया और अंगनबाडी वर्कर के मादम से सारी महलाओं को कठा करके मोटिवेट किया आज के दिन उस गाउं में केवल 290 गर हैं 290 के 90 गरों में सोचला बने हुए हैं कोई भी व्यक्ति वहां बाहर में जात है और गाउं में बहुत अच्छे अच्छे नारा लेखना किया हुए है पेंटिंग की हुई है और वहां का जो सर्पंच आत्मा राम वह बहुत ही महनती है और पूरे गाउं को गाउं के लोगों का वहां सायोग रहा है गौर्मेंट ऑफ हिंडिया की टीम भी इस गाउं मे पर देकर समानित कर रहें इस गाउं की पंचायत को रैंक की बात करें शुरुआत में तो जो हर्याना का पहला जिला था सिरसा जिला और जब ये खुले में शौच मुक्त हुआ था उस टाम पूरे देश का अठारमा जिला था फिर उसके बाद एक कॉंसल आफ इंडिया कॉ और राजा के स्थार पर भी पैला स्थान था अभी स्वास शर्वेक्शन गिरामन का हुआ है लेकिन अभी उसका ओफिशली रिजल्ट नहीं आया है लेकिन पहले सौ जिलों जो देश के पहले सौ जिले हैं उसमें हमारा 58 नमबर पे आया है अभी तक उसमें कुछ कंपोनेंट नहीं है बहुत सारे कंपोनेंट को लेकर इसका रिजल्ट त्याद